नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे। चलिए दोस्तों, आज मैं uprvunl की तरफ से एक वैकेंसी निकाली गई है, उसके बारे में जानकारी लेकर आया हूं। दोस्तों, इसमें हम बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, इसकी एप्लीकेशन फ़ी क्या रखी गई है, इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है और इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, ये सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी पता चल पाए कि नई वैकेंसी आ गई है। चल दो चलिए दोस्तों बात करते हैं। देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है। सब, सबसे पहले तो इसका विज्ञापन संख्या आप देख लीजिए। इसकी हम बात करेंगे कि किस किस कैटेगरी के लिए कितनी कितनी पोस्टें यहाँ पर रखी गई हैं। चलिए देखते हैं। देखिए दोस्तों, मुख्य रसायन जिसका पद कोड एक है, इसमें जनरल के लिए तीन पोस्टें रखी गई हैं और ओबीसी के लिए एक पोस्ट, एससी के लिए एक पोस्ट, एसटी के लिए कोई पोस्ट नहीं है, ईडब्ल्यूएस के लिए, पीडब्ल्यूडी किसी के लिए और कोई पोस्ट नहीं है। और अपर निजी सचिव के लिए जनरल के लिए दो पोस्ट रखी गई हैं, ओबीसी के लिए एक पोस्ट, एससी के लिए एक पोस्ट रखी गई है। सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए जनरल में जो है दो पोस्ट, ओबीसी के लिए चार पोस्ट, एससी के लिए दो पोस्ट और ईडब्ल्यूएस के लिए इसमें एक पोस्ट रखी गई है, जो कि आप देख सकते हैं। लेखा लिप, लेखा लिपिक में जनरल के लिए सोलह पोस्ट और ओबीसी के लिए पंद्रह पोस्ट, एससी के लिए नौ पोस्ट, एसटी के लिए एक पोस्ट और ईडब्ल्यूएस के लिए चार पोस्ट रखी गई हैं। इसमें फिजिकल हैंडीकैप के लिए भी एक सीट रिजर्व रखी गई है। इसमें भूतपूर्व सैनिक के लिए दो सीट रखी गई हैं, जो कि आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी पे स्केल क्या रहने वाला है। देखिए दोस्तों, मुख्य रसायन जो इसकी वैकेंसी है, इसका लेवल टेन के अंतर्गत रखा जाएगा, जो का इस, जो कि इसकी सैलरी बनेगी आप जो कि देख सकते हैं छप्पन हज़ार एक सौ। अपर निजी सचिव लेवल आठ के अंतर्गत रखा जाएगा, जो कि सैंतालीस हज़ार छः सौ इसका वेतन बनेगा। सहायक समीक्षा अधिकारी इनका लेवल सिक्स के अंतर्गत रखा जाएगा, छत्तीस हज़ार आठ सौ के करीब इनकी सैलरी बनेगी। लेखा लिपिक की लेवल फोर के अंतर्गत रखा जाएगा, सत्ताईस हज़ार दो सौ के करीब इनकी सैलरी बनेगी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत निगम लिमिटेड में नियम लागू होंगे। मतलब इसके जो भत्ते वगैरह होंगे, ये सभी इसमें लागू होंगे। दोस्तों, इसमें आयु में छूट दी जाती है, जो कि आप सभी भर्तियों में देखते होंगे एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए उनके अनुसार छूट दी जाती है, जो कि आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं। दोस्तों, मुख्य रसायन में जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन रखी गई है, वो रसायन शास्त्र में कम से कम द्वितीय श्रेणी में आप पास होने चाहिए, जो कि एमएससी की उपाधि आपके पास होनी चाहिए प्रथम श्रेणी में, और बीएससी बीएससी प्रथम श्रेणी में होनी चाहिए, एमएससी द्वितीय श्रेणी में आपको पास होना चाहिए। और इसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए सौ मेगावाट के, जो सौ मेगावाट के किसी भी तापीय बिजली घर में जल, कोयला तथा तेल रासायनिक विश्लेषण तथा परीक्षण का कम से कम पाँच वर्ष का अनुभव होना चाहिए। इसमें पाँच साल का अनुभव मांगा गया है। अगर आपके पास अनुभव है तो आप इसमें फॉर्म ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। अपर निजी सचिव में जो क्वालिफिकेशन रखी गई है वो स्नातक होना चाहिए और हिंदी आशुलेखन में अस्सी शब्द प्रति मिनट गति एवं हिंदी व अंग्रेजी में आपको टाइपिंग करना होगा, जो कि चालीस चालीस शब्द प्रति मिनट की गति होगी। सहायक समीक्षा अधिकारी में देख सकते हैं आप, ये आपका स्नातक होना चाहिए, आपको टाइपिंग भी आनी चाहिए, जो कि तीस शब्द प्रति मिनट होना चाहिए। लेखा लिपिक पदकोट के लिए जो है, लेखा लिपिक में जो इस क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो आपको बैचलर डिग्री होना चाहिए, जो कि इसमें टाइपिंग भी रखी गई है। चलिए अब बात करते हैं इसकी फीस कितनी रखी गई है। देखिए दोस्तों, इसमें अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए जो फीस रखी गई है आठ सौ छब्बीस रुपये जीएसटी सहित, और जनरल के लिए जो फीस रखी गई है ग्यारह सौ अस्सी रुपया रखी गई है। फिजिकल हैंडीकैप के लिए सिर्फ बारह रुपये फीस रखी गई है, जो कि आप देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, अब इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। इसका रसायन के लिए जो है, मुख्य रसायन के लिए इसका सीबीटी टेस्ट होगा, जो कि तीन घंटे की परीक्षा होगी, और इसमें न्यूनतम अट्ठाईस प्रतिशत अनुसूचित जाति के लिए अट्ठाईस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, और जो कि जनरल के लिए तैंतीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, तभी इसमें पास माने जाओगे, बाकी मेरिट तो आगे बनेगी।
अब देखिए, प्रथम भाग में जो डेढ़ सौ प्रश्न होंगे और इसका डेढ़ सौ प्रश्न एक नंबर का होगा, मतलब डेढ़ सौ प्रश्न डेढ़ सौ नंबर के होंगे। इसमें निगेटिव मार्किंग रखी गई है एक बटे चार की। और द्वितीय भाग में जो होगा पचास प्रश्न रखेंगे, रखे जाएंगे जो कि वस्तुनिष्ठ होंगे, हिंदी के होंगे, सामान्य ज्ञान, रीजनिंग सभी से प्रश्न होंगे, जो कि एक, एक प्रश्न एक नंबर का होगा और पचास प्रश्न पचास नंबर के होंगे। इसमें निगेटिव मार्किंग एक बटे चार रखी गई है। बाकी आप ये सभी पढ़ लेना जो कि दिया हुआ है। इसी तरह अपर निजी सचिव के लिए देख सकते हैं, इनकी भी तीन घंटे की परीक्षा होगी। और अनुसूचित जाति के लिए अट्ठाईस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है और जनरल के लिए भी तैंतीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, जो कि आप देख सकते हैं इधर। अब बात करते हैं कितने कितने नंबर के कितने कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए दोस्तों, समान हिंदी के साठ प्रश्न पूछे जाएंगे साठ अंक के, और अंग्रेजी के साठ प्रश्न साठ अंक के, समान अध्ययन यानी जनरल नॉलेज और रीजनिंग के चालीस चालीस प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं, ये क्वालिफिकेशन वगैरह के बारे में दिया हुआ है, आप देख सकते हैं इसे। अब हम मेन बात करते हैं। और समान हिंदी जो इंटरमीडिएट उच्च स्तर की होगी वो सत्तर नंबर की होगी, अंग्रेजी सत्तर नंबर की होगी और समान अध्ययन व रीजनिंग जो है बीस और रीजनिंग चालीस नंबर की होगी। टोटल दो सौ नंबरों का आपका एग्ज़ाम होने वाला है। और इसमें जो तीसरे चरण में आप जाओगे ना तो आपको तीन गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा और इसमें टाइपिंग कराई जाएगी, जो कि आपको पाँच मिनट का टाइम दिया जाएगा। और अभी जो मैंने बताया हिंदी में और इंग्लिश में जो भी हो आपकी वो टाइपिंग लेंगे, या आप कुर्ती देव में टाइपिंग ली जाएगी, जो कि ये सबसे बड़ा सवाल है। यहाँ कुर्ती देव यहाँ पर इन्होंने लिख रखा है। चलिए दोस्तों, चयन प्रक्रिया आप देख सकते हैं, आप देख लेना। बाकी वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, हम यहीं पर वीडियो समाप्त करते हैं। दोस्तों यही थी जानकारी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।